Good morning friends, welcome back to my channel. आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारी अपनी चैनल Vibha's Life में। होप करती हूँ सब लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। हम लोग भी अच्छे तो नहीं कह सकते, मेरा तबीयत थोड़ा गड़बड़ चल रहा है। तो अभी सुबह उठ के हम फिर भी कैसे कैसे, इनका तो नाइट है, ड्यूटी गए हैं, आएंगे साढ़े सात में। तो हम छः बजे उठे हैं। पानी तो आ जाता है, पानी भरना ज़रूरी रहता है, आप बीमार हो चाहे जो भी हो। तो छः बजे उठे हैं, पानी भर लिए और झाड़ू बर्तन सब हो गया मेरा। और अभी बाहर बैठे हैं थोड़ा हवा में, और चावल मेरा साफ़ करना है, अभी साफ़ किए नहीं है, बस हर रोज़ रह जाता है, आज करेंगे कल करेंगे, आज करेंगे कल करेंगे, हो ही नहीं पा रहा है, टाइम ही नहीं मिल पाता। संडे को सोचे हैं, आज संडे था, सोचे थे करने के लिए, लेकिन आज फिर तबीयत साथ नहीं दे रहा है तो फिर नहीं। तो थोड़ा सा चावल चुन रहे हैं, इसी का खिचड़ी बनाएंगे, मूंग दाल खिचड़ी। कल भी रात में हम मूंग दाल खिचड़ी ही खाए हैं, आ, तो ये आज भी दोपहर में बनाएंगे। तो फ्रेंड्स अभी हम नहा लिए हैं, चावल चुन के आए, नहा लिए, और लड्डू को भी नहलाना था तो नहला दिए। और अभी हम भिगाए थे रात में मूंग, तो उसका चीला बनाएंगे। मूंग ऐसे नहीं खाया जाता, तो उसका चीला बना देंगे, तो वो भी खा लेंगे, हम भी खा लेंगे। हम सोचे थोड़ा सा खा लेंगे, उसके बाद शायद कुछ ठीक लगे। आ, सोए रहेंगे, तबीयत नहीं ठीक है, लेटे रहेंगे तो कोई बना के देने वाला भी नहीं है, इसीलिए जॉइंट फैमिली सबसे अच्छा होता है। लेकिन बाहर में हैं तो यहाँ पे कहाँ जॉइंट फैमिली, दो लोग हैं, बच्चे रहते थे तो हेल्प कर देते थे, बच्चे भी नहीं हैं, ये भी कर देते हैं हेल्प, ऐसी बात नहीं है, तबीयत ख़राब होने पे करते हैं। लेकिन अभी ड्यूटी है नाइट, तो नाइट करके अभी आए हैं, तो ये भी नहाएंगे धुलाएंगे, इनको भी तो <laughs> भूख लग जाएगा। तो हम बोले चलो मूंग को पीस करके इसका चीला ही आज बनाते हैं नाश्ते में। हेल्दी भी है मूंग और टेस्टी भी है। तो यही हम पीस लिए हैं मूंग, महीन करके पीसे हैं एकदम, मतलब दरदरा नहीं है, एकदम बारीक है, पीस लिए हैं। और कुछ खाने का मन ही नहीं कर रहा है, लग रहा है कि कुछ एकदम बस चटपटा सा मिल जाए और कुछ नहीं, तबीयत ख़राब में चटपटा मिल जाए खाने को, लेकिन वही नुकसान कर देता है। मैगी तो था लेकिन हम नहीं बनाए कि वो और नुकसान कर देगा, तो इसलिए ये चीला बना रहे हैं। अब इस चीला में हम डालेंगे प्याज, बारीक बारीक कतर दिए हैं, और मिर्चा, मिर्चा बहुत ज़्यादा हो गया था तो मिर्चा और हम निकाल के रख दे रहे हैं। तो ये है बारीक कटा हुआ मिर्चा और प्याज, इसको मिक्स करेंगे मूंग जो पीस लिए हैं हम उसमें। और ये है लहसुन, चार पांच कली कूट लिए थे, ज़्यादा नहीं।
तो और अब इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर चीला में डाल देंगे तो थोड़ा सा कलर अच्छा लगता है देखने में।
चावल हो गए बेला खिचड़िए बन गया पतला।
और उसमें अब थोड़ा सा बस डालेंगे मीट मसाला, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा आ, क्योंकि थोड़ा सा स्वाद आ जाए अच्छा।
लहसुन डाल
तो मीट मसाला डाल दिए हैं।
आर मंगर का
और अभी इसमें थोड़ा सा धनिया, हरा धनिया काटेंगे। हरा धनिया से टेस्ट और ज़्यादा मस्त हो जाएगा और ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो हरा धनिया कतर दिए इसमें और इसके बाद अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक। थोड़ा सा ही डालेंगे नमक। तबीयत ख़राब में ना पता नहीं क्यों एकदम चटपटा ही खाने का मन करता है। और ये पड़ा है, लाई है, भुना हुआ चूड़ा, ये सब एकदम बिल्कुल खाने का मन नहीं कर रहा है। तो बस हमको लगा कि यही थोड़ा बनाते हैं तीखा तीखा चटपटा। तो अभी हम सब कुछ डाल लिए हैं इसमें। अब बैटर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, मसाले को सारा मसाला बैटर में मिक्स कर लेंगे। और अब इधर चढ़ा लेंगे तब से हम तवा मेरा गरम होगा, धीमी आंच पे रख दिए हैं। और ये जब से हम मिक्स कर लेंगे चीला के लिए। और ये भी ड्यूटी से आ गए हैं तो नहा लिए हैं। और इनको भी अब नाश्ता चाहिए तो पपीता काट के खा रहे हैं ये पपीता। और हम बोले आप पपीता खाइए, तब से ये हम बना दे रहे हैं। तो बस अभी देखिए मेरा तवा गरम हो रहा है, बैटर में अच्छे तरीके से मसाला मिक्स हो चुका है। और थोड़ा सा फ्लेम को बढ़ाएंगे, आ, ना ज़्यादा हाई रहेगा ना ज़्यादा मीडियम, अरे सॉरी, ना ज़्यादा हाई ना ज़्यादा लो, मीडियम में रहेगा। तो हम इसमें रिफाइंड नहीं, सरसों तेल ही आ, लगाएंगे आ, तवा में। सरसों तेल अच्छा रहेगा, रिफाइंड जो है ना वो बहुत नुकसान करता है। और ये सरसों तेल है तो ये ठीक है, लेकिन पहले हम लोग जा कर के चक्की से ले आते थे, अभी तो चक्की पे नहीं मिलता, तो मार्केट का ही है सरसों तेल, घर का नहीं है। तो भी सरसों तेल ठीक है, उससे रिफाइंड से तो अच्छा है सरसों तेल। तो इसको थोड़ा सा सरसों तेल में ब्रश हम डुबा के इसको ग्रीस कर लेंगे तवा को अच्छे से। ज़्यादा तेल नहीं डालेंगे, ज़्यादा ऑयल भी नहीं खाना। तो अभी देखिए बस अब मिक्स हो गया है मेरा और तवा भी गरम है। इस पर थोड़ा सा डाल करके इसको फैलाएंगे एकदम अच्छे से, एकदम मोटा भी ना हो एकदम पतला भी ना हो, डोसा के जैसा नहीं रहे, ये थोड़ा सा मोटे में ही रहेगा। आ, तो इसको ऐसे फैलाएंगे ताकि चारों तरफ एकदम एक बराबर हो, नहीं कहीं मोटा और कहीं पतला रहेगा तो ये फिर जहाँ मोटा रहेगा वहाँ कच्चा रह जाएगा और जहाँ पतला रहेगा वहाँ अच्छे से हो जाएगा। तो हम ये ध्यान ज़रूर देंगे कि ये मोटा कहीं पतला ना हो, ये बराबर हो। तो इसलिए इसको आराम से और जल्दी जल्दी करेंगे तो ये फिर नहीं हो पाएगा, उखड़ जाता है। और इसको बस धीमी आंच पे आराम से फैलाएंगे तो एकदम ये एक बराबर फैल जाएगा एकदम अच्छे से। देखिए आंच भी मेरा तेज़ नहीं है, एकदम बहुत मतलब मध्यम भी नहीं है, ठीक है इतना मीडियम पे। तो ये देखिए मेरा एकदम एक बराबर हम फैला दिए हैं और कितना कलरफुल लग रहा है ना मेरा चीला, एकदम बढ़िया। अभी हुआ नहीं है। इसमें अगर आपको ऑयल और लगाना है तो चारों तरफ से डाल दीजिए किनारे से, लेकिन हम ज़्यादा ऑयल नहीं डालेंगे, इसको एकदम ज़ीरो ऑयल में बना रहे हैं। मूंग दाल, मूंग, खड़े मूंग का है, सॉरी मूंग दाल का नहीं है ये, khade mung ka chila है छिलका सहित। तो अभी देखिए मेरा हो चुका है। अभी इसको आराम से धीरे धीरे चारों तरफ से छुड़ा लेंगे, उसके बाद इसको हम पलट लेंगे चीला को। ये देखिए बहुत ही अच्छा हो गया है मेरा चीला, एकदम पक चुका है। इसको फ्लिप करेंगे तो भी देखिए इधर से भी पक चुका है अच्छे से। और ये ना बहुत ही हेल्दी है मूंग दाल का चीला और टेस्टी तो है ही। तो बस ये देखिए मेरा तैयार हो गया चीला। अभी इसको निकाल लेंगे और इसी तरीके से बना लेंगे सारा चीला। ये देखिए मेरा चीला बन के तैयार है। अब सब बना लेंगे इसी तरह। ये देखिए आम की चटनी और चीला, एकदम मस्त टेस्टी टेस्टी खट्टा तीखा चटनी और चीला। तो बस अब हम लोग जा रहे हैं नाश्ता करने। आ जाइए सब लोग नाश्ता करने के लिए।
सो फ्रेंड्स मेरा नाश्ता हो चुका है और वो भी नाश्ता करके चले गए मार्केट सब्जी लेने। और मेरा भी नाश्ता हो गया। खिचड़ी बनाने वाले थे मूंग दाल का, फिर खिचड़ी अभी नहीं बनाए, खिचड़ी हम सोचे दोपहर में बनाएंगे। अभी तो चीला खा लिए दो दो ठो तो पेट भर गया है और अभी मन नहीं है तो और सादा खिचड़ी बना के रख देंगे, ठंडा हो जाएगा तो बाद में भी खाने का मन नहीं करेगा। तो अभी बस आज कोई भी काम हम नहीं कर पाए, कोई भी वीडियो नहीं <laughs> बना पाए हैं। मेरा आज काम तो बहुत था, मेरा चावल साफ करना था, गेहूं धुलना था। गेहूं तो नहीं धुलते क्योंकि बहुत बादल है, दो तीन दिन से बिल्कुल धूप ही नहीं हो रहा है, थोड़ा बहुत हो रहा है लेकिन आज तो एकदम पूरा बादल है। तो गेहूं तो नहीं धुलते, लेकिन हम मेरा चावल साफ करना था, बेडशीट चेंज करना था। कल ही करते, लेकिन कल सोचे थे कि कल कर लेंगे, संडे आज हमको जाना नहीं रहता है, जुम्बा क्लास बंद रहता है तो सुबह में भागम भाग नहीं रहता है। तो आज पूरा काम करने वाले थे, लेकिन तबीयत ऐसा गड़बड़ हुआ कि काम भी करने का एकदम बिल्कुल ही मन नहीं है।
तो आज कुछ भी नहीं हो पाया, बस अब नाश्ता कर लिए हैं, अब आराम करेंगे, दोपहर में फिर बनाएँगे मूंग दाल खिचड़ी। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को ये बोलना था, प्लीज़ आप लोग वीडियो को पूरा देखा करिए। हम जिसके भी वीडियो पे जाते हैं, फुल वॉच करते हैं, पूरा हम वीडियो देख लेते हैं, उसके बाद ही लाइक और कमेंट करके फिर निकल जाते हैं वीडियो से। तो प्लीज़ आप लोग भी देखा करिए, पूरा नहीं देखना है तो ठीक है, पाँच मिनट तो कम से कम देख लिया करिए। दस मिनट का वीडियो है तो पाँच मिनट देख लिया करिए। और वीडियो में जो भी आप लोगों को लगे कि ये अच्छा नहीं है, आप लोग कमेंट ज़रूर करिए। और बस आज का वीडियो कुछ नहीं है, बस यही है। अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। और मिलते हैं आप लोगों से एक ऐसे ही अच्छे से नई वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।